गर्मियों में बेल के उपयोग के क्या हैं फायदे? कैसे बच सकते हैं इसके फल टूटने चटकने से? क्या है बेल की खेती के कायदे?
नमस्ते, आप देख रहे हैं Baatein Kheti Ki और मैं हूँ याशु गांधी। अपने आज के कार्यक्रम में हम बात करेंगे बेल की। जी हाँ, वही बेल जिसका शरबत गर्मियों में ठंडी ठंडी तासीर देता है। इसके अलावा आध्यात्मिक तौर पर भी इसकी बहुत ज्यादा महत्वता है। आमतौर पे इसमें तीन पत्ते होते हैं जिसे त्रिदेव कहा जाता है और भगवान शिव की आराधना में भी इसकी बहुत ज्यादा महत्वता है। फिलहाल ये तो हुई इसकी उपयोगिता की बात, लेकिन अगर बात इसकी खेती से जुड़ी हुई हो तो विस्तार से चर्चा करने के लिए हमारे साथ विशेषज्ञ मौजूद हैं। हमारे साथ आज स्टूडियो में है डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपको भी धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, बेल, उसकी खेती, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन अगर शुरुआत की जाए तो आ, सबसे पहले किसी भी खेती के लिए अपने आसपास का जो भौगोलिक परिस्थितियाँ हैं, जो जलवायु है, उसका निरीक्षण कर लेना बहुत आवश्यक होता है। बेल के लिए मुफीद किस तरह की जलवायु होती है?
देखिए, पहले तो मैं ये बता दूँ कि बेल जो है वो हमारे भारतवर्ष में कई नामों से जाना जाता है। बेल को हम बेल पत्थर भी कहते हैं, इसको श्रीफल भी कहते हैं, सदाफल भी कहते हैं, रोग नाशक होने के कारण इसको विल भी कहते हैं और सांडिलू इसको जो है पीड़ा नाशक होने के कारण कहते हैं। तो भारतवर्ष में इसको अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। और इसमें जो है कैल्शियम, आयरन, विटामिन सी और रिबोफ्लेविन इसमें बहुत ज़्यादा होता है। ये पेचिस के लिए बहुत ही मुफीद चीज़ है। और जो आयुर्वेद में ये बताया गया है, आयुर्वेद की पुस्तकों जैसे चरक संहिता और सिद्ध प्रयोग संग्रह जो आयुर्वेद की पुस्तकें हैं, उनमें ये दिया गया है कि अगर किसी को दस्त आ रहे हों तो पके हुए बेल का गूदा उसको अच्छी तरीके से खिला दीजिए और पानी मत पिलाइए, उसके दस्त बंद हो जाएँगे।
बेल के लिए ये भी कहा जाता है कि अपनी हर अवस्था में ये बहुत उपयोगी है। कच्चा है तो भी, इसका पका हुआ गूदा है तो भी और अधपका है तो भी, हर अवस्था में ये बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है।
तो भी
लेकिन अगर खेती की बात की जाए तो खेती में इसकी जलवायु के बारे में मैं पूछ रही थी, जलवायु हो गई, भूमि हो गई, किस तरह की इसकी आवश्यकता होती है?
इसके लिए जो जलवायु है वो गर्म और शुष्क जलवायु, जिसको हम कहते हैं सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट, तो ये जो जलवायु है, इसमें एक मेन चीज़ जो है, जो बहुत ही ज़्यादा इसके लिए उपयुक्त होती है, वो है आर्द्रता, नमी। अगर उसमें जलवायु में नमी है तो इसके लिए बहुत ही अच्छी जो है जलवायु मानी जाती है। जहाँ तक भूमि की बात आपने पूछा तो ये बेल का जो पेड़ है वो बलुअर दोमट से लेकर के दोमट, मटियार, अम्लीय भूमि, क्षारीय भूमि और पथरीली भूमि, इन सभी भूमि में जो है ये बड़ी अच्छी तरीके से उगता है। और विशेषकर जो हिमालय की जो तराई है, जिसकी ऊंचाई 4000 फीट तक है, वहाँ ये बहुत ही अच्छी तरीके से ये उगाया जाता है।
डॉक्टर साहब, अलग-अलग क्षेत्र में इसकी अलग-अलग प्रजातियों की महत्वता होती है या आम तौर पे किसी एक ही प्रजाति पे ज़्यादा जोर दिया जाता है?
देखिए, जो बेल हम इस्तेमाल करते हैं, कुछ तो बीज, जो बेल का बीज होता है उससे हम बेल के वृक्ष तैयार करते हैं, कुछ इसकी ग्राफ्टिंग और बडिंग से करते हैं, तो उसमें कल, जिसे कहते हैं कलम लगाना।
जी।
तो जो कलम से हम लगाते हैं वो जल्दी फल देना शुरू कर देते हैं और उसका फल भी बड़ा होता है और उसकी संख्या भी ज़्यादा होती है। और बीजू जो है वो जो है देर में उसमें फल आते हैं, फल भी कम आते हैं और फल छोटे आते हैं। तो ऐसी दशा में इसके लिए जो है वो हमेशा अच्छी प्रजाति को हम इस्तेमाल करें। और उसमें जो है पंतनगर यूनिवर्सिटी ने इस पर बहुत अच्छा जाना काम किया है। और उसमें जो है पंत अपामा, पंत शिवानी, पंत सुजाता और पंत उर्वशी, ये चार जातियाँ जो हैं बहुत ही अच्छी जातियाँ हैं। इसका साइज भी बहुत बड़ा होता है। नरेंद्र यूनिवर्सिटी ने, नरेंद्र कृषि विश्वविद्यालय ने भी जो है नरेंद्र पाँच, नरेंद्र सात और नरेंद्र नौ, ये तीन वैरायटियाँ निकाली हैं जो बहुत अच्छी हैं। इसके बाद सी I S H ने भी जो है वी वन और we to ये वैरायटी निकाली हैं। और इन्हीं जातियों को जो है किसान को चाहिए कि इन्हीं जातियों में से जो जातियां मिले उनको इसके लिए चयनित करके इन्हीं को लगाना चाहिए।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, इसकी पौध बेल की जो होती है वो कैसे तैयार की जाती है और उसका लगाने का सही तरीका क्या होता है?
देखिए, बेल का जो वृक्ष है वो दो तरीके से पौध इसकी पौध तैयार की जाती है। एक तो बीजू, यानी जो बीज से तैयार की जाती है पौध, और दूसरी जो है वो हम ग्राफ्टिंग या बडिंग, जिसको कहते हैं कलम लगाना, उसके तैयार की जाती है।
जी।
तो इसके लिए करते क्या है कि जो बेल का पका हुआ बेल का जो बीज होता है उसको हम नर्सरी डालते हैं, तो उसमें जो है पंद्रह सेंटीमीटर ऊंचा सतह से उसमें गोबर की खाद और सब डाल करके खेत को भुरभुरा करके नर्सरी तैयार करने के लिए क्यारियाँ एक मीटर चौड़ी और आवश्यकता अनुसार चार या छः मीटर जो भी लंबाई आवश्यकता हो उतने आवश्यकता की क्यारियाँ बना लेते हैं और उसमें जो है ये चार इंच चार सेंटीमीटर गहराई पर बीजों को हम लगा देते हैं। तो इस तरीके से जो पौधे बनते हैं, ये हमारे पौधे जो होंगे वो बीजू पौधे होंगे। लेकिन इन पौधों का ख़ास बात यह है कि इनके द्वारा जो लगाए हुए पौधे होते हैं इसमें देर से जो है वो फल आते हैं और फल भी बहुत छोटे होते हैं, उनकी गुणवत्ता भी बहुत अच्छी नहीं होती है, उसमें बीज जो है बहुत ज़्यादा होते हैं। और जो कलम लगाई जाती है तो कलम लगाने के लिए जड़ तो हम बीजू की ही लेते हैं, जो हमने पौधा तैयार की है तो उसका पौधा बड़ा होकर के और जो उन्नतशील जातियां हैं उससे कलम लगा करके हम जो पौधा तैयार करते हैं वो हमारी उन्नतशील जो है जात होती है और उस जल्दी फलत होती है उसमें, और हमारा जो है वृक्ष में संख्या भी ज़्यादा होगी बेलों की और बड़ा साइज भी उसका बड़ा होगा।
ये तो आपने पौध तैयार और करने की बात कही, भूमि की तैयारी की बात कही, सही वक्त क्या होता है उसके लिए?
देखिए, इसके लगाने के लिए बरसात का समय बहुत ही अच्छा होता है और बसंत ऋतु में भी हम इसको लगा सकते हैं। लगाने के लिए ये आवश्यक है कि मई के महीने में हम पहले पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी, यानी लाइन से लाइन की दूरी 10 मीटर और पौधे से पौधे की दूरी 10 मीटर देख का निशान लगा लें और उसके बाद फिर हम गड्ढे खोदेंगे। तो उन गड्ढों को क्या करेंगे कि हम एक मीटर गहरे, एक मीटर चौड़े और एक मीटर लंबे, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, तीनों का एक मीटर एक बाई एक बाई एक मीटर के हम गड्ढे खोद लेते हैं और इनकी मट्टी जो है बाहर निकाल देते हैं। तो उसमें होता क्या है, थोड़ा इसमें जो है सूर्य का प्रकाश लग जाता है और जो है इसमें जो भी कीड़े लार्वा प्यूपा जो कुछ भी होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं और पौधे में, पौधे के लिए जो है वो गड्ढा पूर्णतया स्वस्थ मिट्टी वाला हो जाता है। अब इस गड्ढे में जो ऊपर की धरातल की जो मिट्टी होती है ऊपर की, जिसे सरफेस सॉइल कहते हैं, इस मिट्टी को और एफ I am.
या कंपोस्ट या गोबर की खाद लेकर के 10 किलो से लेकर के 15 किलो प्रति गड्ढा लेकर के मिट्टी में मिला करके उसको गड्ढे को भर देते हैं।
खाद। हम्म।
गड्ढे को लगभग दो सेंटीमीटर ऊँचा भरना चाहिए, क्योंकि जब हम इसमें पानी देंगे तो पानी देने पर जो है वो गड्ढा बैठ जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा गड्ढा जो है तैयार हो गया। बसंत ऋतु में अगर हमें लगाना है तो बसंत ऋतु में कम से कम 25 दिन पहले हम गड्ढा खोद करके डाल देते हैं। और इसी तरीके से जो बरसात में जो गड्ढा खोदा हुआ है, उसी तरीके से इसमें भी धरातल के ऊपर की जो मिट्टी है वो उपजाऊ मिट्टी होती है। उस मिट्टी में 10 से 15 किलोग्राम एफ I am compost या गोबर की खाद मिला करके फिर गड्ढा भर करके और इसको भी ऊँचा दो सेंटीमीटर ऊँचा भर करके और इसमें पानी लगा देते हैं, जिससे पर्याप्त इसमें नमी हो जाए।
चलिए, इसमें तो पर्याप्त नमी की आपने बात कही, इसके अलावा और भी बहुत सारे बिंदु हैं विस्तार से आपसे जानेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
बेल की जो सबसे बड़ी समस्या है वो है बेल के फल का चटकना और बेल के फल का गिरना। बीजू वृक्ष जो है वो आठ से लेकर के दस साल, दस वर्ष का जब हो जाता है तब जाकर के फल देना शुरू करता है। और जो कलम लगाई जाती है वो चार या पाँच साल में जो है वो फल देना शुरू कर देता है।
अगर हम इसकी छटाई की बात करें, कटाई की, छटाई की, तो उसके लिए क्या कितना वक्त सही होता है? ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Baatein Kheti Ki और आज हम बात कर रहे हैं बेल की, वही बेल जिसको आमतौर पर बहुत ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। पेट से संबंधित, उदर से संबंधित अगर कोई भी समस्या है तो इसको रामबाण की तरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा मधुमेह, अगर मधुमेह आपको सता रहा है तो भी डायबिटीज़ के लिए भी इसके पत्ते बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। हम बात इसकी खेती की कर रहे थे, डॉक्टर शुक्ला हमारे साथ बने हुए हैं। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे कि किस तरीके से इसकी जो उर्वरक इसमें डाले जाते हैं, इसके अलावा अब आगे के चरण में किन बिंदुओं का ध्यान रखना चाहिए?
हाँ देखिए, जब हमने गड्ढा में मिट्टी भर करके और उसको अच्छी तरीके से कर दिया तो उस गड्ढे के बिल्कुल सेंटर में जो है वो हम पौधे को लगा देते हैं और पौधे को लगाने के बाद तुरंत सिंचाई कर देते हैं। उसके बाद जैसे ही पौधा हमारा लग जाता है, तो जब पौधा हम, हमारा लग जाता है तो फिर हम उसमें जो है उर्वरकों का प्रयोग करते हैं। तो पहली वर्ष में हम जो है दस किलोग्राम गोबर की खाद, और 50 ग्राम नाइट्रोजन 25 ग्राम फास्फेट और 50 ग्राम पोटास पहली साल में हम देते हैं।
नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश।
नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास एनपीके।
पोटाश। जी।
अब इसके बाद ये पहली साल में हमने दे दिया और उसके बाद 10 वर्ष तक इस मात्रा को हम इसी तरीके से बढ़ाते चले जाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हम अगर 50 ग्राम नाइट्रोजन पहली वर्ष में दिया है तो दूसरी वर्ष में हम उसको 100 ग्राम करेंगे, तीसरी में 150, चौथी में जा कर के 200, इस तरीके से 50-50 ग्राम जो है वो 10 वर्ष तक देते रहेंगे।
जैसे जैसे समयावधि बढ़ती जाती है, ये बढ़ता जाता है, इन सारे उर्वरकों की मात्रा भी बढ़ाई जाती है।
हाँ, हर वर्ष जो है हाँ मात्राएँ बढ़ती चली जाती है। इसी तरीके से फास्फोरस में भी जब हम 25 ग्राम दे रहे हैं तो 25, उसके बाद 50, फिर 75, फिर 100, यानी लास्ट में जा कर के जो है वो हमारा हर 25 ग्राम बढ़ता हुआ चला जाएगा 10 वर्ष तक। और वो भी पोटास का भी इसी तरीके से हम देंगे। तो इस तरीके से हम इसको बराबर जो है 10 साल तक देते रहते हैं। 10 साल के बाद फिर हम जो हैं वो इसकी मात्रा को आधा कर देते हैं। नाइट्रोजन तो हम पूरा देंगे, लेकिन फास्फेट और पोटास जो हम दे रहे हैं उसकी मात्रा को आधा कर देंगे। इसमें जो है जब हम उर्वरक देते हैं तो उर्वरक को बिल्कुल जड़ के पास नहीं देना चाहिए। थावले में कम से कम कम से कम जो है 9 इंच से लेकर के 10 इंच तक जड़ से दूर थावले में इसको हम मिलाएंगे, ताकि सीधा जो है तने से उसका संपर्क ना हो। जड़ों से जो प्राथमिक जड़ें होती हैं, फिर द्वितीय जड़ें होती हैं, तो द्वितीय जड़ों के संपर्क में ये उर्वरक आने चाहिए। तो उनके संपर्क में जब ये उर्वरक आता है तो पौधे के लिए अच्छी तरीके से ये प्राप्त हो जाता है।
और सिंचाई की जो आप बात कर रहे थे कि किस तरीके से कितनी कितनी समयावधि में देनी चाहिए,
देखिए, जब भी हम उर्वरक प्रयोग करते हैं उस समय तो हमको सिंचाई करना ही आवश्यक है। अब अगर मान लिया बरसात हो रही है, हमने अगर बरसात में अगर लगाया है और बरसात हो रही तो हमें सिंचाई की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर हम बसंत ऋतु में लगाते हैं तो हमको एक महीने में एक बार सिंचाई इसकी करने की आवश्यकता है, और ये भी जो है वो 4-5 साल तक हमको जो है इसमें इस तरीके से सिंचाई करनी पड़ती है। फिर उसके बाद जो है फिर हमको बेल में सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है।
तो यानी इसका मतलब है कि अगर लंबी अवधि में देखा जाए तो जो बेल की फसल है, बेल की जो खेती है, उसमें पानी की आवश्यकता आमतौर पर कम होती है। ये तो सिंचाई की बात हुई। अगर हम इसकी छटाई की बात करें, कटाई की, छटाई की, तो उसके लिए क्या कितना वक्त सही होता है?
देखिए, बेल का जो पेड़ है वो 15 से 20 मीटर औसतन जो है मतलब उसकी लंबाई होती है, और 9 या 10 साल तक जो है ये अच्छी तरीके से बढ़ता है।
जब ये 9 मीटर या 10 मीटर का जब तक नहीं हो जाता है तब तक एक तो जड़ों के पास से जो किल्ले निकलते हैं उनको कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए, उनको सबको काट देना चाहिए। और जो मुख्य तना है उसमें से भी जो किल्ले निकल रहे हैं उनको भी छांटते रहना चाहिए। जब ये 9 से 10 मीटर तक की तना जो है हो जाए तब उसके बाद से इसमें शाखाएँ जो हैं वो छोड़ देनी चाहिए, जो आगे चल कर के बढ़ेंगी और वृक्ष का रूप धारण करेंगी।
जी बिल्कुल, इसी के साथ रोग और कीट की भी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए।
अगर आपके फल चटक रहे हैं या आपके फल जो हैं गिर रहे हैं तो उस समय ये मान लेना चाहिए कि हमारी मृदा में बोरेक्स की कमी है।
किस तरीके के रोग और कीट का प्रकोप इसमें होने की संभावना होती है?
जो हमारा बीजू वाला है उसकी उत्पादन कम होता है क्योंकि छोटे फल होते हैं, और जो कलम वाला होता है उसके जो है फल बड़े होते हैं और संख्या भी उनकी ज़्यादा होती है।
बड़े होते। तो आप देख रहे हैं Baatein Kheti Ki. ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम बात कर रहे हैं बेल की। वही बेल जिसे आमतौर पर कहा जाता है कि इसकी जड़ हो, पत्ते हो या फिर छाल हो, हर रूप में ये हमें फ़ायदा पहुंचाता है और हर तरीके से ये हमारे काम की चीज़ है। हम इसे खाएं या फिर आध्यात्मिक तौर पर इसको हम इस्तेमाल में लाएं। इसकी खेती की बात हो रही थी, डॉक्टर साहब हमारे साथ बने हुए हैं। डॉक्टर साहब, अगर बेल की जो हम खेती करें तो आमतौर पर किस तरीके से, क्योंकि एक लंबी अवधि में इसको किया जाता है, तो किस तरीके के रोग और कीट का प्रकोप इसमें होने की संभावना होती है?
देखिए, भगवान की बेल के ऊपर कृपा है कि बेल इतना कठोर होता है कि इसको कोई पक्षी तो इसमें चोंच लगा ही नहीं सकता है। जबकि अन्य जो फल हैं जब पकते हैं तो पक्षी को रखाने के लिए आवश्यकता पड़ती है, इसलिए पक्षियों से इसका कोई डर है नहीं। अब बात आती है कि इसमें कौन सा कीड़ा लगता है, तो केवल एक कीड़ा जो इसकी पत्तियों को खाता है वही कीड़ा इसमें लगता है, जिसे जो कैटरपिलर। और लगता ये एक तब है जब मई के महीने में, जब इसमें गर्मी में जो पत्ती पतझड़ हो जाता है और पतझड़ होने के बाद जब कोमल पत्तियां निकलती हैं उस समय कैटरपिलर जो है पत्तियां खाना शुरू कर देता है। और ऐसी दशा में उस समय जो है ये बहुत आवश्यक है कि थायोडान जो है एक रसायन है, थायोडान का एक परसेंट का घोल बना करके और इन पत्तियों पर छिड़क दिया जाए तो ये कैटरपिलर जो है वो सारे कैटरपिलर नष्ट हो जाएंगे और हमारी पत्तियां सुरक्षित रूप से हमारी बच जाएंगी। जहाँ तक बात ये है कि और किसी अन्य कीड़े की, तो इसमें कोई और कीड़ा जो है कोई भी नहीं लगता है। अब आती है बात रोग की, तो इसमें एक तो ये स्कॉटी मोल्ड स्कॉटी मोल्ड जो है ये इसमें लगता है और इसके लिए जो है वो कई रसायन हैं जिनका मिक्सचर बना करके जो है इस पर छिड़काव किया जाता है। तो उसमें जो है दो सल्फ़र जो है टू परसेंट सल्फ़र और उसमें क्लोरोपारीफास या मिथाइल पैराथियान दोनों में से एक उसको जो है कोई आप ले सकते हैं, पैराथियान मिल जाए तो पैराथियान ले लीजिए या या आपको क्लोरोपारीफास मिले तो क्लोरोपारीफास ले लीजिए और इसका एक परसेंट का सलूशन। उसके बाद इसमें जो है गम एकेसिया, गम एकेसिया जो है इसको जो है आप पॉइंट थ्री परसेंट जो है वो इसका सॉल्यूशन बना करके और तीनों सॉल्यूशन बना करके आप जो है एक में मिला लीजिए और इसके बाद इसका जो है छिड़काव कर दीजिए, तो इससे जो है आपको इस बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा। बेल की जो सबसे बड़ी समस्या है वो है बेल के फल का चटकना और बेल के फल का गिरना। तो अगर आपके फल चटक रहे हैं या आपके फल जो हैं गिर रहे हैं तो उस समय ये मान लेना चाहिए कि हमारी मृदा में बोरेक्स की कमी है। तो ऐसी दशा में बोरेक्स का एक प्रतिशत का घोल बना करके जब जैसे ही ए, ए, बेल का फॉर्मेशन शुरू हो, बेल बनना, छोटा-छोटा बेल लगना शुरू हो, उसी समय इसका जो है छिड़काव कर देना चाहिए। और उसके बाद थोड़ा पंद्रह दिन का अंतराल दे करके फिर दोबारा जो है बोरेक्स का एक प्रतिशत का घोल का दोबारा फिर से जो है वो हम छिड़काव कर देंगे, तो इस समस्या का निदान हमारा हो जाएगा।
चलिए, ये तो आपने बोरेक्स की बात बताई, फल के चिटकने की और गिरने की बात बताई। आम तौर पर इसकी खेती में हम कितनी उपज ले लेते हैं, कितनी उपज होती है इसमें?
देखिए, चूँकि मैंने पहले बताया कि एक तो बीजू वृक्ष होते हैं और एक कलम से वृक्ष होते हैं।
जी।
बीजू वृक्ष जो है वो आठ से लेकर के दस साल, दस वर्ष का जब हो जाता है तब जाकर के फल देना शुरू करता है। और जो कलम लगाई जाती है वो चार या पाँच साल में जो है वो फल देना शुरू कर देता है। तो ऐसी दशा में जो हमारा बीजू वाला है उसकी उत्पादन कम होता है क्योंकि छोटे फल होते हैं, और जो कलम वाला होता है उसके जो है फल बड़े होते हैं और संख्या भी उनकी ज़्यादा होती है।
बड़े होते हैं,
तो कलम से लगाया हुआ जो वृक्ष हमारा तैयार होता है, जो दस साल का जो हमारा वृक्ष होता है, उस दस साल के वृक्ष पर जो है वो 150 से लेकर के 200 बेल हमको प्राप्त हो जाते हैं।
मिल जाते हैं।
और ये हरे रंग के होते हैं और जैसे ही ये ग्रीन कलर से, हरे रंग से पीले रंग में जाकर परिवर्तित हो जाएं, तब इनकी जो है हमको तोड़नी चाहिए। तोड़ते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि चार सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर इसके साथ डंठल होना आवश्यक है। इसको डंठल से अलग ना करें और पकने की अवस्था में ही जो है इसको तोड़ें, क्योंकि अच्छी तरीके से जानते हैं कि इसको पक्षी इतना ऊपर हार्ड होता है कि पक्षी नुकसान नहीं करेगा, तो पकने के बाद ही इसको तोड़ा जाए। तोड़ने के बाद ये आवश्यक है कि जहां हम स्टोर करें उसका टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए, ताकि हम लंबे समय तक हम इसको सुरक्षित रख सकते हैं।
ये तो आपने स्टोरेज की बात कही, इसके टेम्परेचर की बात कही, यानी कि आमतौर पर हम अगर इसका शुरू से ख्याल रखें, आपने एक मृदा जांच की बात बताई, बोरेक्स की मात्रा की बात बताई, और फलों से जो फल है वो पक्षियों से तो नुकसान नहीं होता है, लेकिन टूटने चटकने से, गिरने से हम इसको ज़रूर बचा सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे किसान दोस्तों को बेल के संदर्भ में दी।
आपको भी धन्यवाद।
इसी के साथ जल्दी से हमारा पता नोट कर लीजिए ताकि आप अपनी शंका या फिर कोई सवाल हम तक पहुंचा सके।
हमारा पता है 302 A Poseidon tower off Yari road, Versova, Andheri west, Mumbai चार शून्य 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 छः एक। हमारा ईमेल आईडी है B K K at green T V India dot com. आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर हैं शून्य एक दो शून्य चार नौ आठ शून्य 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 और चार नौ आठ शून्य शून्य एक एक। अपने टीवी पर Green.Tv देखने के लिए अपने केबल ऑपरेटर या डीटीएच ऑपरेटर को तुरंत कॉल करें और हमें लिख भेजें info at green T V India dot com पर। एसएमएस या व्हाट्सएप करें नौ सात छः नौ पाँच सात सात शून्य चार नौ पर।
तो उम्मीद है ये पता आपने नोट ही कर लिया होगा। इसी के साथ याशु को दीजिए इजाजत और देखते रहिए Green.Tv. नमस्ते।